हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिखाए गए मेरे इस नंबर के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश फॉर्मेशन में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे फिंगर्स काफ़ी अच्छी लंबाई में है, बेस फैलेंजिस से फिंगर्स काफ़ी थिक नज़र आ रही हैं, जो बहुत अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को दर्शाती हैं। और सभी फिंगर्स पर आपको कुछ इस तरह की बारीक सीधी खड़ी रेखाएं भी नज़र आएंगी। इस तरह की रेखाओं का फिंगर्स पर मौजूद होना दर्शाता है कि ऐसा व्यक्ति मिलनसार स्वभाव का होगा। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाले होते हैं। एक बहुत अच्छी पर्सनैलिटी आपको ऐसे व्यक्ति की देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी पर्टिकुलर फिंगर्स की बात करें तो आप देख पाएंगे इनकी तर्जनी उंगली यानी गुरु फिंगर काफ़ी अच्छी लंबाई में है, काफ़ी थिक है। यहाँ से आप फिंगर्स की थिकनेस को जज कर सकते हैं। अगर लेंथ की बात की जाए तो यह फिंगर थिक होने के साथ साथ बहुत अच्छी लेंथ में है। इस तरह की लंबी गुरु फिंगर का होना दर्शाता है कि ऐसा व्यक्ति काफ़ी आध्यात्मिक यानी स्पिरिचुअल नेचर का होगा। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति की लीडरशिप क्वालिटीज़ काफ़ी अच्छी होती हैं, दूसरों को लीड करने वाली कैपेबिलिटी, दूसरों का मार्गदर्शन करने वाली कैपेसिटी ऐसे व्यक्ति की काफ़ी अच्छी होती है। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो आप देख पाएंगे शनि फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है, बहुत अच्छी लंबाई में है। इस तरह की शनि फिंगर जिन लोगों की होती है ऐसे व्यक्ति काफ़ी हार्ड वर्किंग होते हैं। एक डिसिप्लिन्ड पर्सनैलिटी, एक न्यायप्रिय नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में बहुत अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में ऐसे व्यक्ति ज़रूर कामयाब हो जाते हैं। अगर इनकी सूर्य फिंगर को देखा जाए तो मीडियम लेंथ में इनकी सूर्य फिंगर नज़र आ रही है, लेकिन यह फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है, और ऐसी फिंगर व्यक्ति को काफ़ी क्रिएटिव नेचर का बनाती है, काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं, क्रिएटिविटी का लेवल हाई रहता है। और ऐसे व्यक्ति जिनकी सूर्य फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट हो, काफ़ी अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में भी जीवन में कामयाब हो जाते हैं। अगर हम बात करें इनकी सबसे छोटी यानी मरकरी फिंगर की, आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सूर्य फिंगर और मरकरी फिंगर के बीच में काफ़ी अच्छा गैप बनता हुआ, कुछ इस तरह का गैप आपको इन दोनों फिंगर्स के बीच में नजर आएगा। इस तरह का गैप होना दर्शाता है कि ऐसा व्यक्ति काफ़ी इंडिपेंडेंट स्वभाव का होगा। ये लोगों की इन दोनों फिंगर्स में गैप हो, ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं, जो काम करने की एक बार ठान लेते हैं फिर उसको कर कर ही छोड़ते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव आपको देखने को मिलेगा। थोड़ी रिबिलियन नेचर, थोड़ी जिद्दी नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिल सकती है। जबकि इनकी मरकरी फिंगर थोड़ी सी लो सेट है। अगर फिंगर्स के बिल्कुल नीचे एक लाइन ड्रॉ करें तो आपको कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी गुरु फिंगर, इनकी शनि फिंगर, इनकी सूर्य फिंगर तीनों की तीनों काफ़ी ऊपर से शुरू होती हुई काफ़ी हाई सेट हैं, जबकि यह फिंगर लो सेट है, नीचे से शुरू हो रही है, जिसकी वजह से थोड़ी शाई नेचर, थोड़ी हेजिटेशन वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिल सकती है। जबकि इनकी मरकरी फिंगर की लंबाई में कोई कमी नहीं है, या फिंगर लेंथ में अच्छी है, जिसकी वजह से इनके कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी अच्छे रहेंगे, काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ भी आपको ऐसे व्यक्ति की देखने को मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। अगर हम यहाँ पर इनके बृहस्पति यानी गुरु माउंट की बात करें, यानी हथेली का यह वाला जो हिस्सा है इसको गुरु माउंट कहा जाता है, और यह एरिया अगर इस तरह से उभरा हुआ हो, उठा हुआ हो, तो यह व्यक्ति को नॉलेजेबल बनाता है, स्पिरिचुअल माइंडेड बनाता है, और साथ ही साथ आपको कुछ प्रोग्रेस लाइंस भी यहाँ पर नजर आएंगी। यह रेखाएं जिनको हम तरक्की की रेखाएं यानी प्रोग्रेस की लाइंस कहते हैं, ऐसी रेखाएं जब भी गुरु पर्वत पर मौजूद हों तो यह व्यक्ति को काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस जीवन में दिलवाती है। ऐसे व्यक्ति अपनी नॉलेज के बल पर, अपनी नॉलेज की वजह से बहुत अच्छी तरक्की जीवन में पा लेते हैं। अगर हम इनके शनि की बात करें तो शनि का जो माउंट है यहाँ पर हल्का सा दबा हुआ है, और शनि माउंट का दबना दर्शाता है, इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति को जीवन में काफ़ी हार्ड वर्क भी करना होगा, काफ़ी मेहनत जीवन में रहती है। ऐसे व्यक्ति को अपने कंफर्ट जोन से निकलकर काम करना पड़ता है, ज़्यादा आवर्स तक काम करना पड़ सकता है और घर से दूर यानी अपने जन्म स्थान से दूर किसी दूसरी जगह पर जाकर भी मेहनत करनी पड़ सकती है। अगर हम बात करें इनके हाथ में इनकी भाग्य रेखा यानी फेट लाइन की, आप देखोगे यहाँ पर यह रेखा आपको इनके चंद्र पर्वत की तरफ से शुरू होती हुई नजर आएगी। यह जो एरिया है यह चंद्र पर्वत का एरिया है और यहाँ से इस तरह की एक रेखा ऊपर की तरफ उठती हुई और साथ में यह रेखा आपको इस तरह से आगे बढ़ती हुई नजर आएगी। बीच में इस रेखा के इस तरह के ब्रेक्स का होना जीवन में काफी सारे अप्स एंड डाउन्स व्यक्ति को दिखलाता है, लेकिन इस रेखा का चंद्र पर्वत यानी इस एरिया से, मून एरिया से शुरू होना जीवन में बहुत सारी लंबी दूरी की यात्राएं देता है। काफी अच्छे ट्रैवल ऐसे व्यक्ति के जीवन में रहते हैं। और दूसरी अच्छी चीज, यहाँ से इस रेखा का स्ट्रांग होकर चलना, लगभग 36 के आसपास की एज से यह रेखा काफी स्ट्रांग है। अगर किसी की फेट लाइन इस एरिया से 36 के अराउंड एज से स्ट्रांग हो रही हो तो यह ऐसा व्यक्ति 36 यानी 36 वर्ष की एज के बाद जीवन में बहुत अच्छी तरक्की कर पाता है। काफी अच्छी प्रोग्रेस ऐसे व्यक्ति के जीवन में 36 की एज के बाद देखने को मिलती है। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो सूर्य का जो एरिया है हल्का सा दबा हुआ नजर आ रहा है और यहाँ पर सूर्य रेखा कुछ और रेखाओं की वजह से कट रही है। यह जो एरिया है दबा हुआ है, जिस वजह से जीवन में एप्रिसिएशन की कमी रहती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन नहीं मिल पाता। और यहाँ पर आप देखोगे यह रेखा इस तरह से अगर कट रही हो तब भी व्यक्ति को जीवन में बहुत कम एप्रिसिएशन मिल पाती है। अगर हम इनके मरकरी की बात करें तो मरकरी का जो माउंट है यह काफी उठा हुआ है, उभरा हुआ है। उठा हुआ मरकरी माउंट होना व्यक्ति को बहुत अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स देता है और ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी स्ट्रांग होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ खड़ी रेखाएं जिन्हें हम palmistry में हीलिंग लाइंस के नाम से जानते हैं। ऐसी हीलिंग लाइंस अगर किसी व्यक्ति के मरकरी माउंट के ऊपर मौजूद हों तो यह उस व्यक्ति को काफ़ी अच्छी हीलिंग कैपेबिलिटीज देती हैं। ऐसे व्यक्ति दूसरों की प्रॉब्लम्स को समझने वाले होते हैं, दूसरों की प्रॉब्लम्स को दूर करने वाले होते हैं। ऐसा व्यक्ति अपनी अच्छी सलाह से, अपनी कंसल्टेशन से या किसी न किसी तरह से दूसरों की हेल्प हमेशा करता है और दूसरों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत रखता है। अगर मेजर लाइंस की बात करें तो आप देख पाएंगे इनकी जो लाइन ऑफ हार्ट है कुछ इस तरह से आगे बढ़कर एक बहुत अच्छा विष्णु चिन्ह बना रही है, जिसको वी टाइप का चिन्ह भी कहा जाता है। जब इस तरह का चिन्ह यानी बाइफोर्क्ड लाइन हो, हार्ट लाइन, और वो भी यहाँ पर गुरु पर्वत तक पहुंच रही हो, तो ऐसे व्यक्ति दिल के बहुत अच्छे होते हैं, आध्यात्मिक नेचर के, स्पिरिचुअल नेचर के होते हैं। और जिन लोगों के हाथ पर इस तरह का यह वी टाइप का चिन्ह बनता है, अगर ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में ईमानदारी के रास्ते पर चलकर काम करता रहे तो बहुत अच्छी तरक्की जीवन में जरूर पाता है। लेकिन इसके बिल्कुल ऑपोजिट अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से, चीटिंग से, किसी तरह की धोखाधड़ी या फ्रॉड के जरिए पैसा कमाने की कोशिश करने लगे तो बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक सकती है। इसलिए जिनके भी हाथ पर यह चिन्ह बनता है उन्हें हमेशा यही सजेस्ट करता हूं कि हमेशा सही रास्ते पर चलकर ईमानदारी से और मेहनत से ही जीवन में धन कमाएं। आप यहां पर देख पाएंगे इनकी हार्ट लाइन काफी अच्छी है, लेकिन लास्ट में चलकर यह रेखा आपको कुछ कमजोर पड़ती हुई भी नजर आएगी। यहां पर आकर आपको एक आइलैंड जैसा, द्वीप जैसा चिन्ह बनता हुआ नजर आएगा। 60 के आसपास की एज में चलकर इस तरह का चिन्ह होने से व्यक्ति को कुछ हेल्थ रिलेटेड इश्यूज का सामना करना पड़ता है। ऐसे व्यक्ति को लेटर एज में पहुंचकर blood pressure, thyroid, cholesterol, diabetes जैसी समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ माइंड की, आप देखेंगे यह जो रेखा है माइंड की लाइन है और यह रेखा काफी लंबी है और स्पष्ट है। यह जो रेखा है इसको कहा जाता है लाइफ की लाइन। एक चीज आप यहां पर नोट करोगे, इन दोनों रेखाओं के बीच में एक अच्छा गैप आपको बनता हुआ नजर आएगा। ज्यादातर हथेलियों में यह दोनों रेखाएं आपस में जुड़ी हुई होती हैं और काफी लंबी दूरी तक जुड़ी होने के बाद अलग-अलग होती हैं। लेकिन जब किसी के हाथ में यह रेखाएं शुरू से ही इस तरह से अलग-अलग हो रही हों तो ऐसा व्यक्ति छोटी एज से ही अपने डिसीजंस खुद ब खुद लेने वाला होता है। छोटी एज से ही ऐसा व्यक्ति अपने सारे फैसले लेता है और इसी की वजह से एक इंडिपेंडेंट टाइप की पर्सनैलिटी आपको ऐसे व्यक्ति की देखने को मिल सकती है।
अगर आप यहाँ पर देखेंगे, इनकी जो लाइन ऑफ माइंड है काफ़ी लंबी है। माइंड लाइन जब अच्छी लंबाई में होती है तो अच्छी मेमोरी देती है, काफ़ी अच्छा लॉजिक भी ऐसे व्यक्ति का रहता है। लेकिन इस रेखा का बीच-बीच में स्ट्रेस लाइंस के साथ टच होना इंडिकेट करता है कि थोड़ा तनाव और थोड़ा स्ट्रेस और एंग्जाइटी ऐसे व्यक्ति को परेशानियां दे सकती हैं। अगर हम इनकी लाइफ लाइन की बात करें, जिसको हम जीवन की रेखा भी कहते हैं, यहाँ पर आपको अच्छी लंबाई में इनकी लाइफ की लाइन नजर आएगी। लाइफ लाइन का अच्छी लंबाई में होना आपको एक अच्छी एज इंडिकेट करता है। यहाँ से देखेंगे आप शुरू होती हुई यह रेखा लगभग इस एरिया तक, लगभग 75 से लेकर 80 तक की एज ऐसे व्यक्ति की रहने की काफ़ी प्रबल संभावनाएं होती हैं। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर चांसेस रहते हैं कि ऐसे व्यक्ति की एज लंबी रहे। और यहाँ पर आप देख पाएंगे कुछ रेखाएं आपको इनके इस एरिया में, केतु एरिया में एक फिश जैसी आकृति, फिश जैसी शेप बनाती हुई भी नजर आएंगी। कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं, यह जो रेखाएं हैं इस एरिया में एक फिश जैसा शेप बनाती हुई, इसकी वजह से लाइफ में लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करने के मौके मिलते हैं। ऐसे व्यक्ति को लाइफ में कई बार सडन वेल्थ यानी अचानक धन मिलने की संभावना होती है, जैसे शेयर मार्केट से, लॉटरी के जरिए, इंश्योरेंस के जरिए या फिर इनहेरिटेंस यानी पुश्तैनी जमीन जायदाद के जरिए भी धन की प्राप्ति हो सकती है। अगर इनके वीनस एरिया को देखा जाए यानी शुक्र माउंट को देखा जाए तो आप देखेंगे वीनस का जो एरिया है काफी उभरा हुआ है। यह माउंट अगर किसी व्यक्ति का इस तरह से उभरा हुआ होता है तो ऐसे व्यक्ति को अपनी लाइफ में सब तरह की सुविधाएं, सब तरह की फैसिलिटीज मिल जाती हैं। ऐसा व्यक्ति जीवन की हर एक चीज को एंजॉय करता है, लेकिन इस माउंट के ऊपर इस तरह की रेखाओं का होना अच्छा संकेत नहीं होता। ऐसी रेखाएं यहाँ पर मौजूद हों तो रिलेशनशिप्स को लेकर चिंताओं का सामना करना पड़ता है। ऐसा व्यक्ति अपने रिलेशनशिप्स को लेकर वरीड रहता है, इवन अपनी फैमिली मेंबर्स को लेकर भी ऐसा व्यक्ति वरीड देखा जा सकता है। अगर इनके मून एरिया की बात करें तो आपको मून एरिया से काफ़ी सारी रेखाएं इस तरह से ऊपर की तरफ उठती नजर आएंगी, जिसकी वजह से काफ़ी सारे लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल व्यक्ति के जीवन में होते हैं। लेकिन इस तरह की आड़ी रेखाओं का होना भी व्यक्ति को एंग्जाइटी जैसी समस्याएं, स्ट्रेस जैसी समस्याएं दे सकता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।